हेलो दोस्तों, क्या आप भी जानना चाहते हैं कि जो BA BSc Bcom के रिजल्ट में ufm mass copy या फिर जिन छात्र छात्राओं का रिजल्ट अंडर प्रोसेस दिखा रहा था वो क्यों दिखा रहा था, उसका प्रोसेस क्या था, कैसे ये फिर से जो है कि रिजल्ट जारी हुआ, इन सारी चीज़ों को लेकर के आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें और अपने सारे डाउट क्लियर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स आप सभी लोगों को बता दें कि जो ufm mass copy का रिज़ल्ट है वो तो जारी हो चुका है और सभी छात्र छात्राएँ जो इससे वाकिफ़ हैं, यानी इस चीज़ को लेकर के उन्होंने सामना किया है इन सारी बातों का, इन सारी अपडेट्स का, तो उन लोगों को तो बहुत हद तक इसकी जानकारी हो गई थी। लेकिन जो भी छात्र छात्राएँ या अभी एक क्वेश्चन यहाँ पर ये भी राइज होता है कि क्या आपके जो B A B S C B com odd semester के एग्ज़ाम हो रहे हैं इनमें भी U F M mass copy आ सकता है या रिज़ल्ट अंडर प्रोसेस हो सकता है। तो ये भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग वीडियो के लास्ट में ज़रूर डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये जो और जो भी एग्ज़ाम हुए थे इनमें ufm mass copy क्यों आया था। तो दोस्तों आपको यहाँ से मैं क्लियर कर देता हूँ कि ये जो mass copy ufm mass copy क्यों आया था, इस पर एक नोटिस जारी हुआ था। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी कि Rajju bhaiya university की ऑफिशियल वेबसाइट की ओर से एक नोटिस जारी किया गया था और उस नोटिस में बताया गया था कि जो आपका ufm mass copy का रिज़ल्ट है वो क्यों जारी किया गया है, यानी कि ufm mass copy क्यों जारी किया गया है, रिज़ल्ट में ufm mass copy क्यों दिखाया गया था। तो उस पर मैंने प्रॉपर एक वीडियो बनाया था, आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छे से समझाया था। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आपके वहाँ से सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपका जो ufm mass copy है वो क्यों दिखा रहा था। फिर भी मैं यहाँ पर मोटे-मोटे पॉइंट की यहाँ पर कुछ बात कर लेते हैं। देखिए उस नोटिस में ये बताया गया था कि फर्स्ट पॉइंट तो यही था कि आप अगर कोई भी अनावश्यक चीज़ें जो कि एग्ज़ाम सेंटर में ले जाने के लिए मना है, आप उसके साथ में वहाँ पर ले गए उनको और पकड़े गए तो फिर आपके साथ में ये कंडीशन आपके रिजल्ट में हो सकती थी। दूसरा ये था कि अगर आप नकल आदि यानी जैसे कि बहुत सारे कॉपियाँ करने के लिए या फिर दूसरे की कॉपी से चीटिंग करने के लिए लिखते थे स्टूडेंट्स, तो उनके रिजल्ट में भी ufm mass copy आ सकता है। दूसरी चीज़ ये है कि जो भी क्वेश्चन है अगर वो आंसर राइटिंग आपकी सेम मैच कर रही है, आपके दूसरे कॉपी से आपकी कॉपी से आंसर राइटिंग सेम मैच कर रही है, तो उसमें से भी बहुत सारे स्टूडेंट्स यानी छात्र छात्राओं का जो UFM mass copy result आया था वो दिखा रहा था। तो ये कुछ पॉइंट थे, मेन पॉइंट थे जो कि मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिए। अगर और भी डिटेल में आपको जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा, उस वीडियो को देख करके आप लोग जो है कि इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं, इसके बारे में जान सकते हैं कि ये ufm mass copy या रिज़ल्ट जो अंडर प्रोसेस दिखा रहा था वो क्यों दिखा रहा था। सो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि ये जो आपका यूट्यूब चैनल है Prayag Point, यहाँ पर आपको सारी अपडेट, फैक्ट अपडेट मिलती हैं। जो भी अपडेट आपको मिलती है नोटिस के थ्रू मिलती है, जो ऑफिशियल नोटिस होती है उसी के थ्रू आपको अपडेट दी जाती है। दूसरी चीज़, मैं आपके साथ में लगातार जब से ये सारी चीज़ें रिज़ल्ट प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, रिज़ल्ट का 2021 का रिज़ल्ट जब से स्टार्ट हुआ था उसके बाद से मैं आपके साथ में लगातार जुड़ा हुआ हूँ और आपको लगातार अपडेट भी दे रहा हूँ। 2022 का भी रिज़ल्ट आया, उसके बाद भी मैंने रिज़ल्ट आपको अपडेट दी थी। मे बी तो 2021 का नहीं था, वो 2022 का ही था। तो उसके बाद से लेकर के अभी तक आपके इस टॉपिक पर के जो वीडियो हैं, यानी कि इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी, जिसको हम प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, तो ये इस यूनिवर्सिटी की जो अपडेट है आपको लगभग 200 वीडियो इस पर आ चुके हैं, मे बी लगभग अप्रॉक्स 200 वीडियो हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कब से अपडेट मिल रही है और कितनी अपडेट मिलती है और कितना जल्दी मिलती है। और दूसरी चीज़, आप लोगों का जो आ, आ, सहयोग है वो भी बहुत अच्छा मुझे मिला, तो इसलिए ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं। और जो आप सभी लोग अभी देख रहे हैं कि अदर जो चैनल्स हैं वो आपको अपडेट दे रहे हैं, और वो कब से आपको अपडेट दे रहे हैं और कितनी अपडेट देते हैं, कैसी अपडेट देते हैं, इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए आप अपना जो आगे का प्रोसेस है वो स्टार्ट करें। दूसरी चीज़ यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना था मुझे कि जो रिज़ल्ट अंडर प्रोसेस है ये तो मैंने आपको बता दिया कि क्यों आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप, आप बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो वो ये है कि ये कैसे जो है ठीक हुआ है, और आग, अगर आएगा भी किसी के छात्र के UFM mass copy result में आता है तो वो कैसे ठीक किया जा सकता है, और वो जो पिछली बार आया था जिनका वो उन्होंने कैसे ठीक किया था, तो इस पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो अगर हम यूएफएम की जो mass copy आया था उन लोगों के ठीक होने की यानी कि रिजल्ट जारी करने की अगर बारे में बात करें तो दोस्तों इस पर एक नोटिस जारी किया गया था जिसमें आप सभी लोगों से ufm mass copy का रजिस्ट्रेशन फॉर्म ऑनलाइन किया गया था। जो जो छात्रों ने UFM mass copy registration form application apply किया था उन सभी स्टूडेंट का फिर से एग्ज़ाम हुआ था, और एग्ज़ाम उसी सब्जेक्ट का हुआ था जिस सब्जेक्ट में ufm mass copy आया था।
तो यहाँ से आपको दूसरे क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि आपका जो ufm mass copy है अगर आता है तो वो कैसे ठीक होगा, आपका फिर से एग्ज़ाम होगा। क्या होगा? फिर से एग्ज़ाम होगा और उसके लिए आपको UFM mass copy registration form आएगा, उसको फिल करना है, उसकी जो भी फीस है वहाँ पे फ़ीस आपको पे करनी है। उसके बाद में आपका एडमिट कार्ड जारी होगा और एग्ज़ाम होगा और उसी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होगा जिस सब्जेक्ट में आपका ufm mass copy लगा है। तो ये आपका क्वेश्चन यहाँ से जो है कि एक क्लियर हो गया है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो होगा ufm mass copy का, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर और लास्ट ये है, दूसरी मैंने तीन चार बातें यहाँ पर क्लियर कर दी हैं। अगली बात जो ये है, ये ऑड सेमेस्टर के जो एग्ज़ाम चल रहे हैं, क्या उनमें भी ufm mass copy आ सकता है? तो इसका आंसर मैं अभी आप लोगों को यस ही कहूँगा, जी हाँ आ सकता है। क्योंकि देखिए जो चीज़ें हैं जो पीछे को देखते हुए, जो पिछला रिकॉर्ड है उसको देखते हुए अगर हम लोग बात करें तो ये चीज़ें आ सकती हैं। एग्जैक्टली तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन आ सकती हैं। जिन्होंने भी इन सारी चीज़ों को लेकर के जो भी मैंने बताया ये क्यों आ सकती है, इन बातों पर ध्यान दिया है, गौर किया है, तो उसके लिए यहाँ पर ये है कि यूएफएम का अगर आता है तो फिर आपको फॉर्म फिल करना होगा और उसका एग्ज़ाम फिर से आपसे करवाया जाएगा या कंडक्ट कराया जाएगा, तो उसके लिए आपको रेडी रहना है, ठीक है। और दूसरी चीज़ है कि जो ऑड सेमेस्टर, कुछ स्टूडेंट्स जो परेशान हैं बैक पेपर को लेकर के, तो उनके लिए यहाँ पर अपडेट बता देता हूँ कि जो बैक पेपर का फॉर्म है वो अभी नहीं जारी हुआ है। आप लोग परेशान हो रहे हैं, इधर उधर भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, ये सब नहीं करना है। आपको मैंने बताया पहले ही कि अगर कोई अपडेट बैक पेपर को लेकर आती है तो आपको उसका जो नोटिफिकेशन है हमारे चैनल पर ही देखने के लिए मिलेगा। सो आप लोग चैनल से अपडेट रहिए, बस एक काम आपका है चैनल से अपडेट रहना, चैनल पे जुड़े रहिए, जो भी वीडियो आए उसको देखिए, उसमें क्या बताया गया है, और वीडियो समझ पूरा देखने के बाद ही आप कुछ कमेंट कीजिए। जो कमेंट करते हैं वीडियो देखने के बाद अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो फिर आप कमेंट करिए, कमेंट करिए जो भी आपका डाउट है, ठीक है। बट आप पहले पूरा वीडियो देख लीजिए, समझ लीजिए क्या आपको बताया गया है वीडियो में। आपने आधा वीडियो देखा, मैंने आधी बात बताई और आपको आधा समझ में आया तो आपने कमेंट कर दिया ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ठीक है। तो अभी मैंने कल ही एक वीडियो जब बनाया था उसमें जो है कि आपके जो, जो एग्ज़ाम हो रहे हैं थर्ड सेमेस्टर के, उन सभी छात्र छात्राओं के जो 12 फरवरी को एग्ज़ाम है वो टल गए हैं, ठीक है। उनको 13 को कंडक्ट करवाया जा रहा है और उसमें भी कमेंट कर रहे थे 12 को नहीं, 12 को ही है, कुछ बच्चे कह रहे हैं बारह, बारह को ही है। तो नोटिस देख लो भाई पहले, मैं ऐसे नहीं बात करता हूँ या ऐसे नहीं आपको बता देता हूँ, नोटिस लेकर आपको बताता हूँ कि देखिए यहाँ पर ये ऐसे हुआ है, ठीक है।
बहरहाल आपकी जो जो भी इच्छा, ठीक। तो ये सारी चीज़ें थी जो मैंने आपको बताई कि ufm mass copy अगर आता है तो आपको क्या करना है, क्यों आता है, कैसे आता है, इसका प्रोसेस क्या होता है ठीक होने का, रिजल्ट जारी करने का, तो ये सारी चीज़ें। इससे ज़्यादा भी अगर आपको जानकारी लेना है तो आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जो ufm mass copy से रिलेटेड प्लेलिस्ट है वो आपको मिल जाएगी। हमारे चैनल पर जाएंगे, प्लेलिस्ट में देखेंगे, वहाँ पर एक प्लेलिस्ट होगी प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी Rajju bhaiya university के नाम से। वहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे देखेंगे जा कर के आपको पूरी प्लेलिस्ट, पूरे वीडियो मिल जाएंगे वहाँ पर, जिससे आप अपना पूरा डाउट क्लियर कर सकते हैं कि कब ऐसा हुआ था, फिर उसके बाद में नोटिस कब आई थी, नोटिस कैसे जारी हुई, फॉर्म अप्लीकेशन कैसे किया गया था, इसका फ़ीस कितनी थी, उसके बाद भी एग्ज़ाम कब कंडक्ट करवाए गए, फिर रिज़ल्ट कब आया, तो इन सारी चीज़ों पर वीडियो आपको मिल जाएंगे। ठीक है, अगर कोई चीज़ कोई भी आपको गुमराह करता है, फेक चीज़ें बताता है या फिर अदर चीज़ें हैं तो आप उनसे बचिए। ये सारी चीज़ें जिम्मेदारी जो है वो आपकी हैं, आपके ऊपर डिपेंड करती हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में यही आप सभी लोगों को बताना था। बने रहिए हमारे चैनल से, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, एक बात आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए। मैं आपसे नहीं कहता हूँ, इस वीडियो के लिए तो नहीं कहूँगा कि आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो के को आप कमेंट करिए, बस एक चीज़ आपसे कहूँगा कि वीडियो को शेयर ज़रूर करिए अपने दोस्तों तक और सब्सक्राइब करवाइए। यहाँ पर फाइव के जो है वो कंप्लीट होने वाला है और जितना जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगा आप सभी लोगों को उतना ही बेस्ट क्वालिटी के और जल्द से जल्द और भी वीडियो जो भी अपडेट्स आएगी वो आपको मिलती रहेंगी। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो मिलता है ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।